नमस्का दोस्तों अक्सर देखा जाता है कि लोगों को आर्थिक नुकसान होता रहता है जिसकी वज़ा से उनके जीवन में बहुत ज्यादा समस्याया जाती है जिसकी वज़ा से भे अपनी जीवन को अच्छे से नहीं जीपाते है या फिर इंजॉयफूल नहीं जीपाते है आज मैं लेकर आईयों कुछ ऐसे उपाई जो भी आर्थिक इस्तिति हैं ूँद चीजों को वहर जल्द ही समेट देता है और आपके आरिफिक स्तिति को बना द तो वहें आपके घर में फल दायक देगी और आपके जो भी आर्थी किस्तिती बिगडी हुई है या फिर दलितता आ रही है उन चीजों को दूर करती है नमबर दो वैसे तो कुवेर भगवान को हम सभी जाते हैं धन का कुरू मना जाता है यदि आपके जीवन में धन की कमी है दूरलफता आ रही है तो उसके लिए आप कुवेर भगवान को तिजोरी में रख सकते हैं या फिर कुवेर भगवान का यंदर भी आता है या फिर जहा की बुरी नज़र लग गई है तो उसके लिए आप अपने घर पे गोगल और इंदोरों को जलाने के बाद अपने ही घर में इसका धुआ करिया ऐसे करने से आपकी जो बुरी नज़र लगी है वैं तूर हो जाएगी नमबर चार यदि आपके पास बुकंड या निकी आपके पास जमीन है जमीन होने के बावजुद आप अपना घर नहीं बना पा रहे हैं उसके विज़ा से आपको प्रॉब्लम हो रही है आप किराय पे रहे हैं और आपका जीवन सही से नहीं चल पा रहा है तो उसके लिए आसान सा तरीका है आप हस्त नप्षत्र के दिनों में इशान कौन पर अनार का पोधर लगाई है ऐसा करने से आपके जो भी कारे हैं वह सफर हो जाएंगे लेकि दिहान रखें जब भी ये कारे कर रहे होते हैं तब वह समय और तिथी दिहान से रखें ताकि आपके जीवन में जो भी काम सुबता के साथ हो रहे हैं वह डेट आपको याद रहे कि आपके जीवन में कब आपके सुख आए थे तो यह है वह आसान से उपाएजी ने आप करने से अपनी आर्थिक इस्तिती को और भी ज्यादा अच्छा और मजबूत बना सकते हैं मेरी इस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले